नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और आपके साथ मैं हूं दीपक शर्मा। गुरु गोविंद दो खड़े काके लागे पांव, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। संसार में गुरु की गुरुता का गान सदियों से होता रहा है, लेकिन बिहार में गुरुजी राजनीतिक दाव पेंच के गुप्त हथियार से हो गए हैं, जो वोट बैंक की चलताऊ करेंसी जैसे हैं। कोई दल बहाली कर वाहवाही बटोर रहा है तो कोई बहाल गुरुजी को राज्यकर्मी का दर्जा देने का वादा कर उन्हें अपने साथ लाना चाहता है। पर दोनों ही स्थिति में प्रक्रिया की पेचीदगी सवाल खड़े करती है। अब तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति और नियोजित शिक्षकों की दक्षता परीक्षा को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं और शिक्षकों के मन की उलझनों को सुलझाने के लिए सियासतदां से हम सवाल तो पूछेंगे। पहले देखिए क्या चल रहा है। सक्षमता परीक्षा पर नियोजित शिक्षकों का आंदोलन।
इनकलाब जिंदाबाद, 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 इनकलाब जिंदाबाद।
BPSC ने किया टीयर थ्री की तारीख का ऐलान।
10 फरवरी से 23 फरवरी तक आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे ऑनलाइन।
एक तरफ विरोध, दूसरी तरफ नई बहाली की तैयारी।
ये परीक्षा होगी 1 to 5, 6 to 8, 9 to 10 और 11 टू 12।
तो एक और शिक्षकों की बहाली हो रही है और ये प्रक्रिया आगे भी जारी रहेगी। तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया की BPSC ने तैयारी पूरी कर ली है, तारीख भी घोषित कर दी गई है जब आवेदन दे सकेंगे अभ्यर्थी। लेकिन उसमें भी जो शिक्षक नियुक्ति परीक्षा हुई है उसमें भी कई लोग प्रदर्शन कर रहे हैं सप्लीमेंट्री रिजल्ट की मांग को लेकर, हालांकि उसे पूरी तरह से खारिज कर दिया गया है। लेकिन दूसरी ओर नियोजित शिक्षक सरकारी फरमान को लेकर उहापोह की स्थिति में है। उनका कहना है कि दक्षता परीक्षा वो देने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसके साथ जो किंतु परंतु और अन्य खंडों में नियम कानून लगाए जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं से उनके हित में नहीं है। अब तक की जो प्रक्रिया हो रही थी उसी प्रक्रिया को आगे करते हुए उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दिए जाने की मांग उठती रही है। इस पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ दलीय प्रतिनिधि हैं, उनसे आपका परिचय करा दें। हमारे साथ कांग्रेस का पक्ष रखने के लिए शिशिर कौंडिल्य जी हैं, जेडीयू का पक्ष रखने के लिए हेमराज राम हैं और बीजेपी का पक्ष रखने के लिए राजेश सिंह हैं। साथ ही शिक्षकों का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ के कार्यकारी अध्यक्ष मनोज कुमार हैं। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। सवाल यही है कि शिक्षकों के साथ जो कुछ भी हो रहा है, अब तक न नियोजित शिक्षक संतुष्ट हो पाए हैं, न BPSC के माध्यम से जिन शिक्षकों की नियुक्ति हो रही है वो प्रक्रिया से संतुष्ट हो पाए हैं। विरोध प्रदर्शन हम हर दिन देख ही रहे हैं, उस तरह की खबरें अलग अलग जिलों से और पटना मुख्यालय राजधानी से आ ही रही है। तो आखिर में ये ऐसी प्रक्रिया क्यों जिसको लेकर विरोध के स्वर बार बार मुखर हो रहे हैं? सबसे पहले तो राजेश जी आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, जब नीतीश जी की सरकार और भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2005 में बनी थी, इसके बाद ही ये शिक्षक बहाली की प्रक्रिया चालू हुई थी। इसके बाद लगातार नीतीश जी और भारतीय जनता पार्टी के प्रयास जारी रखते हुए अभी पिछली सरकार जो थी जिसमें नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे, तो इन लोगों को राज्य का दर्जा दिए थे। अब इन लोगों को क्या समस्या है, नहीं समस्या है, इन लोगों को कह रहे हैं कि हम लोग कंप्यूटर का जानकारी नहीं है, ऑनलाइन परीक्षा जो है सो होगी, हम लोग उसके लिए सक्षम नहीं है। इस बात के लेके हम अपने नेता सम्राट जी जो उप मुख्यमंत्री हैं उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि ऑनलाइन जो परीक्षा इन लोगों का लेना है उस पर विचार करके थोड़ा सा टाइम दे के, ट्रेनिंग दे के इनको दिया जाए, जिससे इन लोगों को दक्षता देने में किसी तरह की परेशानी नहीं हो।
हम्म, हम्म।
दीपक जी, एक बात आप समझने की है कि गोविंद से बड़ा दर्जा जो है से गुरु को दिया गया है, तो गुरु यदि योग्य है तो दक्षता देने में उनको परेशानी क्या है, अपनी एलिजिबिलिटी को टेस्ट देने में परेशानी क्या है।
जी।
जो टेक्निकल परेशानी होगी उसको हमारे सरकार बड़ी अच्छा से देखेगी।
लेकिन देखिए, सिर्फ टेक्निकल परेशानी नहीं है राजेश जी, हमारे साथ शिक्षक संघ के कार्यकारी अध्यक्ष भी हैं, उनसे भी जानेंगे, लेकिन पहले सियासी प्रतिक्रिया हम ले लेते हैं। कांग्रेस का पक्ष रख रहे हैं शिशिर कौंडिल्य जी। शिशिर जी, क्या कहेंगे इस पूरे प्रकरण पे?
देखिए दीपक जी, मैं दो तीन बातें सिलसिलेवार तरीके से कहूँगा और वो सारे व्यवहारिक पक्ष के होंगे।
जी।
बेसिकली पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि इस प्रदेश के जितने आईएएस अधिकारी हैं, अगर चाहे वो डीएम के स्तर पे हो या सेक्रेटरी के लेवल पे हो, अगर उनको आप दोबारा यूपीएससी की परीक्षा जो कॉम्पीट करके आए हैं, वो अगर कहें आपकी दोबारा परीक्षा आपकी ली जाएगी तो सफलता उनकी कितने परसेंट की होगी ये सबको पता है।
हम्म
मुझे लगता है एक परसेंट भी वो सफल नहीं हो पाएंगे वो लोग जो वर्तमान में कार्यरत हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि किसी भी सर्विस में आप जाते हैं तो होता यह है कि उसका, उस सर्विस का एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस काउंट होता है और उस एक्सपीरियंस की काउंटिंग के मुताबिक आपको प्रमोशन दिया जाता है।
हम्म।
जैसे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कमिश्नर होते हैं, कमिश्नर सेक्रेटरी होते हैं, वगैरह वगैरह।
जी।
और तीसरी सबसे जो बड़ी बात है वो ये है कि जिस प्रकार से शिक्षकों का जो जैसे अभी एक पता नहीं कुछ दिनों से सेक्रेटरी बने हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट के अवर सचिव हैं वो के के पाठक, उनका जिस प्रकार का रवैया है शिक्षकों के प्रति, मैं तो उसका खुलकर के विरोध करता हूं, नंबर एक। नंबर दो कि जो जैसे आप सर्विस कंडक्ट को अगर देखें कॉन्स्टिट्यूशनली, तो कॉन्स्टिट्यूशनली सर्विस कंडक्ट में किसी को डंडा दिखा करके आप उससे काम नहीं ले सकते।
हम्म।
आप देख लीजिए सर्विस रूल्स को, आप देख लीजिए, आप उसको प्रोत्साहित करके उसको दूसरे तरीके से करके और आप उनको उनसे मैक्सिमम एफर्ट्स ले सकते हैं काम में। तो याद कीजिएगा वो नब्बे का दौर, जब आपको याद होगा लालू प्रसाद जी मुख्यमंत्री थे और उन्होंने उनका टकराव प्राथमिक शिक्षक संघ से तब प्रमंडलीय स्थानांतरण को लेकर के हुआ था और वो टकराव इतना ज्यादा बढ़ गया कि बाद के कालखंड में लालू प्रसाद जी आज तक सत्ता में नहीं आए हैं, शिक्षकों ने इतना भारी नुकसान दिया उनको। तो नीतीश कुमार जी के साथ के के पाठक को क्या है, वो आज भी नौकरी करेंगे, कल भी नौकरी करेंगे, लेकिन सरकार में भारतीय जनता पार्टी या फिर जनता दल यूनाइटेड है, वो इस बात को समझ ले कि इसका कितना बड़ा खामियाजा उन्हें मिलने वाला है।
हेमराज जी क्या कहेंगे?
देखिए, अभी जो परिस्थितियाँ उत्पन्न हुई है, हम, हमारी भावना, हमारी सरकार की भावना ये नहीं है कि किसी को प्रताड़ित किया जाए, शिक्षकों को परेशान न करने की मंशा है, लेकिन सरकार का संकल्प है, सरकार का प्रयास है कि शिक्षा के क्षेत्र में सुधार हो, शिक्षा का स्तर ऊंचा हो और जो गांव में बच्चे पढ़ रहे हैं सरकारी विद्यालय में, वैसे बच्चों के लिए एकमात्र विकल्प है सरकारी विद्यालय, जो गरीबों के बच्चे सरकारी विद्यालय में पढ़ते हैं। अमीर वर्ग के बच्चों के लिए तो कोई समस्या नहीं है, वो बड़े-बड़े महंगे महंगे स्कूलों में दाखिला करा लेते हैं और उनकी शिक्षा दीक्षा हो जाती है। लेकिन जो गरीबों के बच्चे हैं, गांव के सरकारी विद्यालय में पढ़ते हैं, तो सरकार ने यह संकल्प लिया कि हम उसमें सुधार करेंगे और उसके स्तर को ऊपर उठाएंगे, ताकि गांव के भी बच्चे, गांव के स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे ऊंचे पदों पर जाए और सरकार के कार्यक्रमों में उसकी सहभागिता हो, देश और राज्य के विकास में उसकी सहभागिता हो।
लेकिन हेमराज जी, शिक्षक आंदोलनों में उलझे रहेंगे तो पढ़ाने में समय कहां से देंगे?
तो निश्चित रूप से मैं कहना चाहेंगे, सरकार की मंशा नहीं है कि हम किसी खास पद को लेकर के हम उसको टारगेट करके उसको परेशान करने की मंशा से कोई कार्रवाई करे। सरकार भी चाहती है कि शिक्षकों को भी परेशानियों से मुक्त रखें, शिक्षकों को फ्री हो करके उनका मस्तिष्क फ्री रहे ताकि वो बच्चों को अच्छी तालीम, अच्छी शिक्षा दे सके। सरकार ये बात को महसूस करती है कि अगर कहीं किसी मामले में त्रुटि हुई है या कोई भूल हुई है या कोई कमी रह गई है या किसी निर्णय से शिक्षकों को भी परेशानी हो रही है, जो नियम के विरुद्ध है। अगर ऐसे नियम ऐसे कार्रवाई जो नियम के विरुद्ध हैं, वैसे नियमों पर सरकार सोचने पर मजबूर है और सरकार इसको सुधार करेगी, उस पर गंभीरता से विचार कर रही है।
चलिए, सरकार सुधार करेगी, गंभीरता से विचार कर रही है, लेकिन शिक्षक न संतुष्ट हो पा रहे हैं, न शिक्षक बहाली की प्रक्रिया इस बार BPSC के माध्यम से पूरी की गई। उस प्रक्रिया के बाद जो स्थिति बनी है उसमें पारदर्शिता का दावा तो किया जा रहा है, लेकिन फिर अब सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर शिकायतें आने लगी है। बात कर रहे हैं शिक्षकों से जुड़े मुद्दे की, जहां एक और नियोजित शिक्षक अपनी दक्षता परीक्षा को लेकर जो नए नए नियम कानून लागू किए जा रहे हैं उसको लेकर परेशान है, और दूसरी ओर तीसरे चरण के नियोजन की तैयारी BPSC ने शिक्षकों की कर ली है। इसी पर हम बातचीत कर रहे हैं। हमारे साथ सियासी मेहमान हैं और शिक्षकों का पक्ष रखने के लिए मनोज कुमार जी, कार्यकारी अध्यक्ष बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ के जुड़े हुए हैं, तो सीधे उनके पास चलते हैं और उन्हीं से जानते हैं उनके क्या सवाल हैं, क्यों परेशानी हो रही है। जी मनोज जी।
देखिए, शिक्षकों को परीक्षा देने में कोई परेशानी नहीं है। परीक्षा तो हम लोग लेते ही रहते हैं और देते भी हैं, लेकिन यहाँ पर समस्या ये है कि सरकार एक तो कही कि ऑनलाइन परीक्षा लेंगे, आनन फानन में हमारे जितने भी चार लाख शिक्षक हैं, कभी भी आज तक उनको कंप्यूटर चलाने का प्रशिक्षण नहीं दिया गया और कंप्यूटर चलाने से वो बिल्कुल अनभिज्ञ हैं। और सरकार का यह कदम भी उचित नहीं है, क्योंकि हमारे जितने भी स्थानीय निकाय द्वारा नियुक्त शिक्षक हैं, 2012 से पहले जो नियुक्त हुए उन्होंने दक्षता परीक्षा पास किया, जो कि यही बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ली थी, और उसमें भी यही शर्त था कि जो तीन बार में उत्तीर्ण नहीं होंगे परीक्षा, उनको सेवा से हटा दिया जाएगा। तो हमारे सभी शिक्षक दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण हुए। उसके बाद जो बहाली हुई, हमारे सभी शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होकर ही बहाल हुए। और आज भी जो बहाली हो रही है, एनसीटीई ने यह नियम बना रखा है कि जो भी बहाली वही शिक्षक पद पर वही बहाल हो सकता है जो पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण है, सारे शिक्षक ट्रेंड हैं। इस तरह से जब हमारे सभी शिक्षक योग्य हैं, फिर जो है पुनः परीक्षा लेने की बात, और वो भी इसमें एक गंभीर बात और है कि आप जो है सो विकल्प दीजिए और विकल्प देके तीन जिला में जाइए।
हम्म जी।
हमारे पास ऐसे सैकड़ों आवेदन आए हैं जो शिक्षक की विकलांग है, निशक्त है और देखने में लाचार है, है ना, उनकी भी बहाली हुई है।
हम्म।
एक प्रतिशत रिजर्वेशन बिहार सरकार ने दी है वैसे शिक्षकों को, वो कैसे देंगे?
हम्म।
और उसके बाद महिला और विकलांग शिक्षक जब तीन जिला आप विकल्प लेके और उन्हें भेज देंगे तो उनको तो काफी कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। और मैं आपके चैनल के माध्यम से बिहार सरकार को और जो भी शिक्षा विभाग के पदाधिकारी हैं उनको ये बता देना चाहता हूं कि इस तरह का एक शोध नब्बे के दशक में श्री लालू प्रसाद यादव जी ने किया था।
हम्म। हम्म।
आप लोगों को स्मरण होगा कि सारे शिक्षकों को इधर से उधर किया था। श्री जयप्रकाश नारायण यादव शिक्षा मंत्री थे और उसकी स्थिति हो गई कि जो शिक्षा व्यवस्था गड़बड़ाई उसको सुधारने में बरसों लगा। और मदन मोहन झा जो शिक्षा आयुक्त हुए, यही श्री नीतीश कुमार जी ने उनको लाया था शिक्षा विभाग में और काफी सुधारात्मक किया। उन्होंने यह समझा कि शिक्षकों को मनमाफिक पदस्थापन करने से शिक्षा में सुधार होता है और वो दिखा भी, लेकिन पता नहीं क्यों सरकार इस तरह की बात करना चाहती है। और उसके बाद नियमावली में देखिए, एक तरफ गजट कहता है कि जो शिक्षक तीन बार में परीक्षा उत्तीर्ण नहीं होते हैं वे अपने कैडर में बने रहेंगे, स्थानीय निकाय के शिक्षक के रूप में वो कार्य करते रहेंगे।
हम्म। जी।
वहीं दूसरी कंडिका में था थी कि जो तीन बार में उत्तीर्ण नहीं होंगे तो उनके लिए एक कमेटी बनेगी और वो कमेटी विचार करेगी कि इनको क्या करना है।
हम्म।
तो वो तो परीक्षा लेते और तीन बार के बाद में न विचार करते, लेकिन आनन फानन में कमेटी बना दिया गया और एक ही दिन में कमेटी ने यह रिपोर्ट दे दिया कि जो थी, हाँ।
कि उनकी नौकरी जाएगी। और जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं अपने दर्शकों को बता दें, वो तस्वीरें उसी फरमान के विरोध में उसको जलाकर नियोजित शिक्षक अपना प्रदर्शन कर रहे हैं। जी शिशिर जी,
बेसिकली यहाँ पे मनोज जी जो बता रहे थे, थोड़ा सा मैं और एड ऑन कर दूं उसमें, कितना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है सरकार के लिए, इसको समझिए। अभी कोर्ट में मामला गया है, क्या होता है वो तो कोर्ट आगे निर्धारित करेगा, लेकिन आप 10 वर्ष 12 वर्ष पहले जो शिक्षकों की नियुक्ति लेते हैं उसमें जो पात्रता परीक्षा है वैसे पास शिक्षक बहाल होते हैं, और जो नोटिफाइड जो उनके लिए पद है उसमें ये कहा जाता है कि ये शिक्षक 60 इयर्स 60 साल तक ये शिक्षक बने रहेंगे।
हम्म। हम्म।
एक दूसरा कितना कॉन्फ्लिक्ट है सो समझिए। दूसरा, जब सरकार ये विशिष्ट शिक्षक नियमावली जब लागू करती है, उसका जब नोटिफिकेशन निकलता है, तो वहां पे सरकार कहती है कि कमेटी देखेगी कि क्या करना है, हम लोग उसको बाद में देखेंगे कि जो शिक्षक उस सक्षमता परीक्षा को पास नहीं कर पाते हैं उनके लिए क्या स्थिति होगी वो आगे सरकार देखती है।
इसीलिए सवाल खड़ा हो रहा है।
तीसरा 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 जो ये है कि आनन फानन, बड़ा अच्छा उन्होंने कहा कि आनन फानन में कमेटी बना दी गई और कमेटी ने डिसाइड कर दिया कि भाई शिक्षक निकाले जाएंगे, तो ये दो चीजें कैसे होंगी?
जी, संक्षिप्त में।
एक तरफ आपकी बहाली।
बिल्कुल यही विरोधाभास है। सत्ता पक्ष से हम इसका जवाब ले लेते हैं। हेमराज जी, आपसे शुरू करते हैं। ये कॉन्फ्लिक्ट अधिकारियों की बड़ी टीम है, सब कुछ अलग-अलग विभागों में सही तरीके से हो रहा है, लेकिन शिक्षकों की समस्या का समाधान क्यों नहीं हो रहा है?
देखिए, शिक्षकों के मामलों में उनकी जो समस्या है, उन समस्याओं को लेकर सरकार भी गंभीरतापूर्वक विचार करने की सोच रही है। दूसरी बात मैं ये कह रहा हूं कि जो पाठक जी की बात हो रही कि तरह तरह के उनके आदेश जारी होते हैं, तो पाठक जी के द्वारा जारी आदेश के ऊपर ये जरूरी नहीं है कि जितने भी आदेश जारी किए हैं सबके सब नकारात्मक साबित हुए हैं।
हम्म,
कुछ ऐसे भी आदेश जारी हुए हैं जो सकारात्मक रूप से दिखाई पड़ रहे हैं, उसका असर सकारात्मक दिखाई पड़ रहा है। लेकिन कुछ ऐसे निर्णय हैं, सरकार ये महसूस करती है कि कुछ ऐसे भी निर्णय जो आनन फानन में लिए जाते हैं उस पर शिक्षकों के साथ समस्या खड़ी हो जा रही है।
हम्म।
हम इस बात से सहमत हैं कि जो कंप्यूटर की बात आई तो निश्चित रूप से शिक्षक,
वो तो एक छोटा सा पहलू है, उसके बारे में कहा गया है कि हम ट्रेनिंग देंगे उसके बाद परीक्षा लेंगे।
हाँ,
तो आप चुनाव की ट्रेनिंग ले लेते हैं दो चार दिनों में और उसके बाद पूरी चुनावी प्रक्रिया को संपन्न करा सकते हैं। इतने होनहार और मेधावी हैं हमारे शिक्षक, तो ये भरोसा है कि कुछ दिन की ट्रेनिंग जो टेक्निकल मामला है वो उससे भी निपटा लेंगे। जी राजेश जी।
देखिए, <clears throat> बिहार में शिक्षा का स्तर जो जिस ढंग से होना चाहिए उस ढंग से है नहीं। के के पाठक जी के आने से अब बहुत सारा चेंजेस पॉजिटिव हुई है।
हम्म।
उसमें देखा गया कि बहुत सारे शिक्षक जो हैं सो शिक्षक कार्य में पूरी तरह अपने कार्य को नहीं संपादित कर रहे हैं। इसके देखते हुए और बहुत सारे बात को देखते हुए इस बात पर विचार किया गया कि यदि शिक्षक सक्षम हैं, वो अपनी योग्यता को प्रमाणित करने के लिए सक्षम है, तो उनको देने में क्या दिक्कत है।
हम्म।
और
चलिए मनोज जी से ही पूछ लेते हैं। मनोज जी, इसे एक फिल्ट्रेशन प्रक्रिया के तौर पर क्यों ना देखा जाए?
देखिए, इसमें दीपक बाबू बिल्कुल बात है कि सरकार यही जो फिल्ट्रेशन शब्द आपने कहा, फिल्ट्रेशन नहीं, हम इसको कहेंगे कि शिक्षकों को तंग तबाह और छटनी की प्रक्रिया सरकार शुरू करना चाहती है।
जी। जी जी।
चूंकि कोई मने कहने का तो कि इस देश में प्रजातंत्र है और बिहार में भी डेमोक्रेसी है, लेकिन यहाँ कोई पक्ष सुनने वाला नहीं है। आज़ादी के बाद से मेरा जो बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ है, उन्नीस सौ उनचास से मान्यता प्राप्त है और हर एक सरकार हमेशा पक्ष सुनते रही है शिक्षकों का। केंद्र में भी यह व्यवस्था है कि कर्मचारियों का पक्ष सुनने के लिए एक फोरम बना हुआ है, वहां पर लोग सुनते हैं।
हम्म जी।
लेकिन बिहार में, और हमको तो तरस आता है कि सरकार के ऐसे लोगों पर जो खुद कहते हैं जिस शिक्षक से वो 18 साल और 20 साल से काम ले रहे हैं वो अयोग्य थे।
हम्म।
आपने क्यों अयोग्य यदि थे तो आपने क्यों बहाल किया? ये तो राज्य के बच्चों के साथ, नौनिहाल गरीब गुरुआ बच्चों के साथ क्राइम है,
बिल्कुल, राजेश जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
नहीं, सरकार
ये क्राइम है। यदि वैसा कोई सरकार की है तो उनको तो सजा होनी चाहिए कि आप अयोग्य शिक्षक को कैसे बहाल किए और इतना दिन पढ़वाए।
हम्म।
और वो भी अठारह वर्ष।
हमारा कोई भी शिक्षक अयोग्य नहीं है, ये कहना बिल्कुल गलत है।
सर
और ये केवल सरकार शिक्षकों को तंग तबाह और प्रताड़ित करने के लिए इस तरह का आदेश जारी कर रही है। हम पाठक साहेब या कोई भी हो, शिक्षा से संबंधित आदेश का जो सुधार के लिए उसका स्वागत करते हैं, परंतु जो मनमानी आदेश है, जो नियम अधिनियम से परे आदेश है, बताइए ना, कहते हैं कि जो भी धरना प्रदर्शन करेगा, विरोध करेगा तो हम एफआईआर करेंगे।
हम्म। बिल्कुल, उन पर भी कार्रवाई होगी। चलिए, वक्त का अभाव, एक छोटी छोटी प्रक्रिया। राजेश जी और शिशिर जी कुछ कहना चाह रहे हैं, पहले राजेश जी।
देखिए सरकार का देखिए सरकार पूरी तरह जो है से इस बात के लेके तत्पर है, अपने शिक्षक को साथ ले लेके और उसको पूरी समस्या को जो है से समझते हुए कि शिक्षा में सुधार होनी चाहिए और बिना शिक्षा के सुधार के किसी राज्य और परिवार का कल्याण नहीं हो सकता। इसलिए सरकार शिक्षक के भी साथ है, उनके समस्या के भी साथ है और शिक्षा में कैसे सुधार हो इस बारे के लेके भी सरकार जो है से पूरी तरह।
चलिए शिशिर जी।
तो सत्ता पक्ष क्या डंडा चला करके सुधार करना चाहती है, शिक्षकों को सुधारना चाहती है? ये कौन सा सर्विस कंडक्ट है? नंबर एक। नंबर दो, क्या आप बताइए, जदयू के मुख्य प्रवक्ता ने कहा है अभी कल ही, नीरज कुमार ने, कि भाई हम लोग जब पढ़ते थे 10 से 4 का आइडियल समय हुआ करता था स्कूल्स में, ये के के पाठक कहां से आ गए, किस अंतरिक्ष से वो टपक पड़े हैं कि 9 बजे से लेकर के और शाम के 5 बजे तक। और सोचिए कि जिस इंटीरियर इलाके में महिला शिक्षक काम करती हैं उनके साथ कितना परेशानी का दौर है। तो साफ तौर से सवाल सरकार की मंशा पर है। सरकार ऐसे सनकी पदाधिकारी को इस प्रकार का बिहेव करने के लिए खुला छोड़ती है, इसीलिए हम लोग इसका विरोध करते हैं।
चलिए, आखिरी प्रतिक्रिया हेमराज जी की लेंगे। हेमराज जी।
सरकार की कोई ऐसी मंशा नहीं है जो किसी के साथ कोई भेदभाव बरता जाए, किसी को परेशान किया जाए, ऐसा सरकार का कोई नियत नहीं है, मंशा नहीं है।
वो तो दिख रहा है, वो दिख रहा है सामने।
सरकार का संकल्प है, सरकार का ये प्रयास है कि शिक्षा के स्तर को कितना ऊपर उठाया जाए और बच्चों को अच्छी तालीम, अच्छी शिक्षा दी जाए।
बिल्कुल, शिक्षा के स्तर को कितना बेहतर बनाया जाए सब यही चाहते हैं, लेकिन अगर शिक्षक परेशान रहेंगे, धरना प्रदर्शन में व्यस्त रहेंगे तो वो पढ़ाई पर कैसे ध्यान दे पाएंगे? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि जो निर्णय लिए जा रहे हैं, जिनके लिए लिए जा रहे हैं, उनके जो संगठन है, उनके जो संघ हैं, उनके पदाधिकारियों के साथ बैठकर एक बार विचार विमर्श हो जाए? अगर ऐसी संभावना है तो इस संभावना को तलाशा जाना चाहिए, क्योंकि तमाम बड़े सियासतदान कोई भी निर्णय लेने का हवाला जनता के मत को देते हैं। तो अगर संगठनात्मक तौर पर व्यवस्था है तो उन संगठनों से एक बार राय मशवरा क्यों नहीं किया जा सकता? खैर, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए शिशिर कौंडिल्य जी, हेमराज राम जी और राजेश सिंह जी। साथ ही मनोज जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद अपनी बात हमारे साथ साझा करने के लिए। सवाल तो पूछेंगे मैं आज के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में हम फिर एक और सवाल के साथ आपके सामने रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए kashish news.